क्या BGMI, Free Fire, Call of Duty, Counter Strike, ये जितने भी गेम हैं शूटिंग वाले, बहुत सारे एफपीएस गेम हैं, क्या ये डेड होने वाले हैं? क्या इनको लोग अब खेलना बंद कर देंगे? गेम में हैकर्स कौन होते हैं और चीटिंग कैसे हो रही है, इस चीज के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। देखो भाई, मेरी एक आदमी से मुलाकात हुई ऑनलाइन जो कि बीजीएमआई में और फ्री फायर में अपने आप को हैकर कहता है। उसका यह कहना है कि वो इन गेम हैकर है। उसने अपने बहुत सारे गेम प्ले भी अपलोड कर रखे हैं जहां पर वो एम बॉट इस्तेमाल कर रहा है। मतलब वो एम करने की जरूरत नहीं पड़ती, ऑटोमेटिकली निशाना लगता है और वो गोली चल जाती है। वो वॉल्स के पीछे देख सकता है, उसकी स्पीड बहुत ज्यादा हो जाती है, वो एक वक्त से दूसरे मैप में इधर ऐसे इधर उधर चलता रहता है, मतलब कोई उसको दिक्कत नहीं हो रही है, एकदम फास्ट जा रहा है वो, कार से भी तेज उसके चलने की स्पीड है। ऐसे लोगों को जो असली गेमर्स हैं वो पसंद नहीं करते और ये चीजें अब बहुत बढ़ती चली जा रही हैं। क्या ये चीटिंग से बचने के लिए गेम कुछ नहीं कर रहे? इन सब चीजों के बारे में बात करने वाला हूं आज मैं। तो भाई एम बॉट जो होता है वो अपने आप निशाना लगा लेता है, राइट? तो भाई जो असली लोग स्किल सीख रहे हैं बड़े बड़े, वो क्या है, उनको कोई पूछेगा नहीं। फिर ऐसे तो धीरे धीरे ये गेम छोड़ देंगे जब फेयर गेम होगा ही नहीं। एक आदमी मेहनत करके खेल रहा है और दूसरा आदमी उसको मार के चला जाता है तुरंत, तो पॉइंट क्या बनता है ऐसे गेम को खेलने का? चीटिंग हो रही है, सरासर चीटिंग हो रही है। इस चीज को रोकने के लिए बहुत पहले से गेमिंग कंपनियां स्ट्रगल कर रही हैं और सबसे पहले जो एंटी चीट इंजन आया था वो वॉल्व का, जो सबसे पॉपुलर था, वॉल्व का काउंटर स्ट्राइक में आया था। वॉल्व का, वॉल्व गेम्स है ना, काउंटर स्ट्राइक में आया था, जिससे फाइल इंटीग्रिटी चेक की जाती थी। अब भी यही चीजें हो रही हैं। फाइल इंटीग्रिटी चेक करना मतलब, देखो भाई यहां पर ये जो चीटिंग हो रही है, ये लोग गेम फाइल या रॉ डेटा जो भी होता है उसको मॉडिफाई करते हैं इस तरीके से ताकि वो उसका एडवांटेज एडवांटेज ले सके, राइट? तो जो ये एंटी चीट इंजन होता है ये आपकी गेम फाइल्स जो आपके कंप्यूटर में है उसे चेक करता है और ये देखता है कि कोई फाइल करप्ट तो नहीं है, किसी फाइल या सेटिंग के साथ छेड़खानी तो नहीं की गई। अगर ऐसी कोई छेड़खानी की गई होती है तो वो एंटी चीट इंजन उस फाइल को नई फाइल से, ओरिजिनल फाइल से अपलोड कर, मतलब डाउनलोड करके रिप्लेस कर देता है। इससे क्या होता है कि इन गेम चीट्स काम नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई चीट करने के लिए किसी ने किसी फाइल के कुछ चीज को छेड़ दिया और नॉर्मली वो फाइल 500 केबी की होती है, लेकिन छेड़ने के बाद शायद वो 450 केबी की हो गई या 600 केबी की हो गई। ये चीज एंटी चीट इंजन पता लगा लेता है और देखता है कि ये फाइल तो 500 केबी की होनी चाहिए, ये 450 केबी की क्यों है? दैट मीन्स इस यूजर ने अपने गेम फाइल्स के साथ छेड़खानी की है और ये चीट इस्तेमाल कर रहा है। तो ऐसे में क्या होता है, उसकी आईडी भी बैन कर दी जाती है और उस फाइल को रिप्लेस कर दिया जाता है ओरिजिनल फाइल से ताकि चीट काम ना करे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना है, कंप्यूटर्स बहुत स्मार्ट हो गए हैं और उनको इस्तेमाल करने वाले लोग और ज्यादा स्मार्ट हो गए हैं।
अब आपको पता है बहुत सारे ऐसे स्ट्रीमर्स हैं जो स्ट्रीम करते हैं एक कंप्यूटर में, मतलब खेलते एक कंप्यूटर में, स्ट्रीम करने के लिए कैप्चर कार्ड इस्तेमाल करके दूसरे कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। तो जो चीट चल रही है वो मेन कंप्यूटर में नहीं चल रही है जिसमें वो लोग खेल रहे हैं, चीट चल रही है उस कंप्यूटर में जो कैप्चर करके चल रहा है। अब वो कंप्यूटर इस कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन भेज रहा है एज ए पेरिफेरल, माउस और कीबोर्ड का इंस्ट्रक्शन भेज रहा है। तो यहां पर जो गेम प्ले है वो दो स्क्रीन पर चल रहा है। पहली स्क्रीन पर तो रियल में खेला जा रहा है तो फाइल के साथ छिड़कानी नहीं हो रही है, और गेम का जो आउटपुट है, जो खेल कर स्क्रीन आ रही है, वो दूसरे उस कंप्यूटर में जा रही है। तो वो गेम प्ले दूसरा कंप्यूटर भी देख रहा है और वहां पर एआई लगा हुआ है जो कि एम बॉट काम कर रहा है दूसरे कंप्यूटर में, जहां पर गेम प्ले नहीं हो रहा है, सिर्फ कास्ट हो रहा है। और वहां पर वो कंप्यूटर उस गेम प्ले को देखने के बाद एज ए माउस और कीबोर्ड का इंस्ट्रक्शन दूसरे कंप्यूटर को भेज रहा है। सो जो जिस कंप्यूटर में गेम चल रहा है वहां पर तो कीबोर्ड और माउस का ही इनपुट आ रहा है, लेकिन असली काम दूसरा कंप्यूटर कर रहा है। और वहां पर ऐसे चीट्स को पकड़ना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। ऐसे एम बॉट को पकड़ना लगभग इम्पॉसिबल है। लेकिन इसके लिए भी मैकेनिज्म चल गए हैं, क्योंकि अगर कोई एम बॉट इस्तेमाल करता है या किसी तरीके की कोई चीट इस्तेमाल करता है तो वो ह्यूमन जैसा बिहेवियर नहीं होता। अगर आप तुरंत मार दे रहे हैं, तुरंत एनिमी दिखते ही मार दे रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो गलत है, क्योंकि इंसान इतना सटीक नहीं हो सकता। इंसान को थोड़ा टाइम लगता है और इंसान एक पैटर्न पे काम नहीं करता, मशीनें एक पैटर्न पर काम करती हैं। इसी चीज़ से डिटेक्ट करके ऐसे चीट्स को भी बैन किया जाता है, लेकिन ये बहुत मुश्किल है। एआई काम कर रहा है और जो चीट काम कर रही है वो मेन कंप्यूटर में कर ही नहीं रही है, वो उसमें कर रही है जहां पर वो सिर्फ कैप्चर कार्ड वीडियो की फीड दे रहा है। वहां पर वो स्क्रीन पर देख रहा है रोबोट और वो एम बॉट का जो आउटपुट है एज ए पेरिफेरल वो दूसरे डिवाइस में दे रहा है, तो वैसे काम करता है। बहुत एडवांस्ड हो गई है चीट। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो ये गेमों को खेलना लोग बंद कर देंगे। अभी भी मैंने देखा है ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बोलते हैं हैकर आ गया तो पूरे स्क्वाड का, पूरे ग्रुप का, पूरे गेम प्ले का मजा एकदम खराब हो जाता है, एकदम खराब। लोग ऐसे ऐसे तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं कि वॉल के पीछे देख पाते हैं। अब वो क्या करते हैं कि अपने गेम की अगेन फाइल्स को ऐसा चेंज कर देते हैं कि वो बहुत लो ग्राफिक्स सेटिंग कर देते हैं। इतनी लो ग्राफिक्स सेटिंग करते हैं कि उनका गेम वॉल्स को रेंडर ही नहीं कर पाता। किसी भी तरीके से वो घास को छुपा देते हैं, क्योंकि जो घास, जो टेक्सचर, जो वॉल्स हैं, ये थोड़ा सा ग्राफिक इंटेंसिव कंपोनेंट्स होते हैं। दैट मीन्स इनको रेंडर करने के लिए कंप्यूटर को एक्स्ट्रा पावर की जरूरत पड़ती है। लेकिन किसी तरह ये सिस्टम को ऐसा कम बता देते कि हमारे ग्राफिक्स बहुत कम हैं, जबकि इनके पास अच्छे ग्राफिक्स कार्ड होते हैं। तो जो सिस्टम होता है, जो गेम होता है, वो उस वॉल को रेंडर ही नहीं करता, जिससे इन लोगों को एज मिलता है और ये देख पाते हैं कि वॉल के पीछे कौन है, जबकि असल गेम में और फेयर गेम में ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप समझ गए कि कैसे कैसे ये एफपीएस जॉनर जो है वो डेड होता चला जा रहा है। डेड नहीं तो कहेंगे बहुत परेशानियों से गुजर रहा है। ऐसे हैकर्स से जो बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो चुके हैं, ऐसे चीटर से जो चीटिंग करते हैं गेम में और गेम का सारा मज़ा खराब करते हैं। मैं आपको बता दूं, बहुत बड़े-बड़े स्ट्रीमर्स जो कि ई स्पोर्ट्स खेलते हैं वो भी ऐसे एम बॉट और लोगों का ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करते पाए गए।
इनफैक्ट बहुत बड़े-बड़े स्ट्रीमर हैं बाहर के जो कि बहुत अच्छा खेलते थे, लेकिन बाद में पता चला कि वो ऐसी चीट्स इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए हर बार वो हेडशॉट मार पाते हैं। ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है इतना परफेक्ट खेलना जितना कई लोग बाहर के लोग या ऐसे बहुत पॉपुलर लोग हैं जो खेलते हैं। आशा करता हूं मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी और एक परेशानी के बारे में बताया जो कि ये गेम्स फेस कर रहे हैं और गेमर्स फेस कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपनी राय बताएं मुझे, क्या गेम में चीट्स इस्तेमाल करना सही है? क्या मल्टीप्लेयर गेम में चीट्स इस्तेमाल कर सकते हैं, या हमें जो ऑफलाइन गेम होते हैं सिंगल प्लेयर उसमें चीट्स इस्तेमाल करनी चाहिए? आपकी जो भी राय है आप मुझे बताइए। क्या आपने कभी चीट इस्तेमाल किया है? मुझे ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। इथिकल हैकिंग सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.